सुभा एक कप कॉफी न मिले तो पूरा दिन खराब जाता है आपने अक्सर लोगों को ऐसा कहते सुना होगा ये सही भी है क्योंकि कॉफी पीने से नर्वस सिस्टम स्टिमूलेट होता है और आपको इंस्टेंट एनरजी मिलती है ये थकान को दूर करने और फोकस बढ़ाने क मदद मिलती है लेकिन अक्सर लोग एक सवाल काफी पूछते हैं कि कॉफी चहरे पर लगाना तो काफी फायदिमंद होता है और त्वचा की कई समस्याओं को दूर करने में भी मदद करता है लेकिन क्या इसे पीने से भी हमारी त्वचा को कोई लाप मिलता है या क्या जाद मात्रा में कॉफी पीने से इससे हमारी त्वचा पर कोई नेगेटिव इंपक्ट परता है चलिए आज की वीडियो में जानते हैं नमस्का मैं हूँ आप सभी के साथ कृतिका और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काय डॉक्टर्स की मानी तो कॉफी का सेवन संपून स्वास्त करिए कि आप सुभख खाली पेट इसके सेवन से बचें ऐसा इसलिए क्योंकि कई बार खाली पेट कॉफी का सेवन करने से पेट में गैस और अन्य गैस्ट्रिक समस्या हो सकती हैं कॉफी पीने का सबसे अच्छा समय है कि आप ब्रेकफास्ट के एक घंटा बाद इसका सेव हो जाती है जी हां वहीं शाम होने के बाद या रात में इसका सेवन करने से भी ये आपकी स्किन पर एक नेगटिव इंपेक्ट डाल सकता है कॉफी में शक्तिशाली अंटी ऑक्सिदेंट मौजूद होते हैं जो शरीर में फ्री रैडिकल्स को बेयस्सर करते हैं और तवचा कोशिकाओं को होने वाले नुकसान से बचाते हैं फрी रैडिकल्स तचा पर फाइन लाइज और जुरियों का कारण भी बनते हैं ये आपको जल्द बुड़ा बनाते हैं ऐसे में कॉफी का सेवन करने से शरीर में ऑक्सिटोसिन स्ट्रेस को कम करने में मदद मिल सकती है इस अधाल आज के लिए इस वीडियो में इतना ही और विए सी स्टोरी इसको देखने के लिए आप जड़े रहे हमारी साथ तब तक के लिए नमस्कार